सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, theperfectclasses में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 14 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class8 की worksheet है, विषय है गणित। 13 नवंबर 2020 की worksheet है। विद्यार्थी अपना नाम लिख लेंगे, कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे। टॉपिक है बच्चों वर्ग और वर्गमूल। ठीक है, दी गई आकृति एक खिलौने की है जिसमें 5 ब्लॉक हैं। इन ब्लॉक को एक के ऊपर एक रखा हुआ है। प्रत्येक ब्लॉक बराबर हिस्सों में बटा हुआ है। मुझे इन ब्लॉक में एक पैटर्न दिखाई दिया जिसे मैंने लिख दिया। आगे का पैटर्न आप पूरा कीजिए। तो देखिए बच्चों, ये आकृति दी हुई है, खिलौने की आकृति, जिसमें 5 ब्लॉक हैं। ये एक बॉक्स है, ठीक है, इसमें दूसरा बॉक्स ये है, ठीक है, दूसरा ब्लॉक, तीसरा ये है, चौथा ये है और पांचवा ये है। अब इसमें क्या कहा गया है, पैटर्न से हमें कुछ विशेष प्रकार की संख्याएं जैसे 1, 4, 9, 16, 25 प्राप्त हुई। अब हम प्रत्येक आकृति को अलग-अलग लेकर समझेंगे। तो देखिए ये अलग-अलग आकृति है। अब हम देखते हैं, एक की गुणा एक में की तो एक मिला, एक एकम एक। दो की दो में की, दो की दो में क्यों की बच्चों, 4 मिला। देखिए आयत का क्षेत्रफल कैसे निकलता है, लंबाई गुणा चौड़ाई से। ठीक है, ये फॉर्मूला याद है आपको। देखिए आयत में इसकी, अगर हम इसकी चौड़ाई की बात करते हैं तो 2 बॉक्स हैं, और अगर हम इसकी लंबाई की बात करते हैं तो भी 2 बॉक्स हैं। तो जब हम 2 की 2 से गुणा कर लेंगे तो इसके पूरे का क्षेत्रफल निकल जाएगा 2 दूनी 4। उसी तरह से नीचे वाला करेंगे, 3 यहाँ लंबाई में है, चौड़ाई में 3 यहाँ लंबाई में है, 3 की 3 से गुणा करेंगे तो इस पूरे का निकल जाएगा 3 तिया 9। ठीक है, अब ऐसे ही यहाँ 4 है, इधर भी 4 है, 4 चौक 16। अब ऐसे ही यहाँ 5 है, इधर भी 5 है, 5 पंजे 25। ठीक है, अब अलग-अलग करके ऐसे निकाल लेते हैं। एक बॉक्स का एक ही है, एक की एक से गुणा करी एक आया क्षेत्रफल। ठीक है, 2 की 2 से करी 4, 3 की 3 से करी 9 सेंटीमीटर वर्ग स्क्वायर, 4 की 4 से करी 4 चौक 16 सेंटीमीटर वर्ग स्क्वायर, 5 की 5 से करी तो 25 सेंटीमीटर वर्ग स्क्वायर। अब देखिए वर्ग संख्या यह विस्तारित रूप है या घातांकीय रूप है या वर्ग का क्षेत्रफल है। उपरोक्त संख्याएं एक, चार, नौ, सोलह, पच्चीस विशेष प्रकार की संख्याएं हैं जो हमें वर्ग का क्षेत्रफल निकालने से प्राप्त हुई हैं, इसलिए हम इन्हें पूर्ण वर्ग संख्या कहते हैं। अब यहाँ पर क्या करना है हमें, यहाँ पर देखिए इन्होंने हमें अलग-अलग रूपों में बताया हुआ है। विस्तारित रूप में एक गुणा एक, दो गुणा दो, तीन गुणा तीन, चार गुणा चार, पाँच गुणा पाँच ऐसे लिखेंगे। घातांकीय रूप में एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, ये घातांकीय रूप हो गए। वर्ग का क्षेत्रफल कितना आया, एक की गुणा एक से करी तो एक वर्ग इकाई, दो की दो से करी तो दो दूनी चार वर्ग इकाई, तीन की तीन से करी तो नौ वर्ग इकाई, चार की चार से करी तो सोलह वर्ग इकाई, पाँच की पाँच से करी तो क्षेत्रफल पच्चीस वर्ग इकाई आया। ठीक है बच्चों, अब यहाँ तक तो किया हुआ है। यहाँ पर हमसे बोला हुआ है कि अब आपको आगे करना है छः का, सात का, आठ का, नौ का, दस का, तो हम कर देंगे। छः की छः से गुणा करेंगे हम, छः गुणा छः तो कितना आ जाएगा छत्तीस, सात की सात से करेंगे सात गुणा सात तो उनचास, आठ की आठ से करेंगे तो चौंसठ, ये आपको करना है नोटबुक में ऐसी। नौ की नौ से गुणा करेंगे तो इक्यासी, दस की दस से करेंगे सौ। ठीक है, ऐसे ही आपको ये पूरी टेबल बनानी है। यहाँ प्राकृतिक संख्या लिखनी है, यहाँ पर पूर्ण वर्ग संख्या लिखनी है। ठीक है, यहाँ पाँच तक इन्होंने निकाल के दी थी, आगे हमें करनी है। छः गुणा छः छत्तीस, सात गुणा सात उनचास, आठ गुणा आठ चौंसठ, अट्ठू अट्ठू चौंसठ होते हैं क्योंकि नौ गुणा नौ, नौ निम इक्यासी होते हैं, दस धाम सौ होते हैं। ये हमने कर लिया। अब यहाँ पर भी एक क्वेश्चन है, प्रयास कीजिए नीचे दी गई संख्याओं के बीच पूर्ण वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए चालीस और पचास के बीच। तो देखो बच्चों, यहाँ छत्तीस था, छत्तीस के बाद सीधा उनचास आया, उनचास के बाद चौंसठ, तो चालीस और पचास के बीच कौन सी संख्या है यहाँ पर उनचास, और साठ और सत्तर के बीच पूछिए तो वो कौन सी है चौंसठ, फिर उसके बाद इक्यासी है। ठीक है, तो पूर्ण वर्ग संख्या चालीस और पचास के बीच हम लिख देंगे उनचास, साठ और सत्तर के बीच लिख देंगे चौंसठ। ठीक है, अब ये बताया हुआ है क्या एक और चार, चार तथा नौ, नौ तथा सोलह आदि के बीच कोई पूर्ण वर्ग संख्या है? तो एक और चार, चार तथा नौ, नौ तथा सोलह आदि के बीच कोई पूर्ण वर्ग संख्या है। तो इसमें यह बताया हुआ है उपरोक्त पैटर्न से हमने समझा कि वह संख्या अपनी जैसी संख्या के गुणा करने से प्राप्त होती है। जैसे दो की अगर हमने दो में गुणा करी तो दोनों संख्या एक जैसी है, अतः ये पूर्ण वर्ग संख्या है। दो की गुणा तीन से करी तो छः आया, क्यों? क्योंकि दो और तीन समान संख्या नहीं है, अतः ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो बच्चों आपको यही करना था, सिर्फ इतना आपको ये सॉल्व करके दिखाना था, आपकी worksheet सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.